Hello everyone, you are watching FoodFitness&Fun और मैं हूं डाइटिशियन मंजू मलिक। सो, मंथ के मोस्ट अवेटेड वीडियो के साथ आज मैं आई हूं और वो है अप्रैल का Weight loss challenge, जहां पर हम बात करेंगे how you can lose weight in summers. So there are certain ways, अगर आप उन्हें फॉलो करते हैं समर के अंदर तो डेफिनेटली आपको belly fat और वेट लॉस करने में मदद मिलेगी। बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए चलिए उन चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं। सो, सबसे पहला जो मेरा टिप है Summer weight loss के लिए वो ये कि add summer drinks to your diet. जो भी आप दिन में स्नैक करते हैं या फिर आप चाय, कॉफ़ी या और कोई कैफिनेटेड ड्रिंक लेते हैं, आप उन्हें कम्प्लीटली रिप्लेस कर दीजिए समर फ्रेंडली ड्रिंक से, जो आपको वेट लॉस में भी हेल्प कर सकते हैं। तो इन ड्रिंक्स की मैंने कैटेगरी बनाई है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन्हें डाइट के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। So if you looking for high protein drink तो आप सत्तू का शरबत ले सकते हैं, आप इसे नमकीन बना सकते हैं, आप मीठा भी बना सकते हैं, आप थिक छाछ ले सकते हैं, पीनट बटर का फ्रैपे इंक्लूड कर सकते हैं, आप प्रोटीन शेक अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। अगर प्रोबायोटिक्स और प्रीबायोटिक्स के ड्रिंक को अगर आप देख रहे हैं तो आप आंवली, छाछ, बार्ले वाटर, चिया ड्रिंक्स या फिर आप कवास या कांजी जैसे ड्रिंक्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करें। अगर आप कूलिंग ड्रिंक्स चाहते हैं फॉर वेट लॉस तो ऐश गॉर्ड का जूस, बॉटल गार्ड यानी घिया का जूस, गोंद कतेरे का ड्रिंक और आइस्ड टी जिसमें आप ग्रीन टी या ब्लैक टी इंक्लूड कर सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। अगर विटामिन सी ड्रिंक आप चाहते हैं डाइट में इंक्लूड करना तो शिकंजी, आम पन्ना, जलजीरा, क्यूकम्बर, लेमन मिल्क जूस आपके लिए बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। आप बेल का भी जूस ले सकते हैं जो काफ़ी ठंडा होता है। तो ये सारे ड्रिंक्स आप अपनी डाइट में इंक्लूड करें। जो भी लोग एसी के अंदर रहते हैं, चाहे आप ऑफिस के अंदर रहते हैं जहाँ पर एसी स्ट्रॉन्ग चलता है या फिर घर के अंदर आपको एसी में रहने की आदत है, तो कई बार आपको डिहाइड्रेशन की प्यास का एहसास नहीं होता। Even your if your body is short on fluid आपको पता नहीं लगता है। ऐसे में अगर आप नॉर्मली अपनी डाइट के अंदर, अ, स्नैक्स में ऐसे ड्रिंक्स इंक्लूड करके रखेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, because फ्लूइड जो होता है इन ऑप्टिमम अमाउंट आपके लिए ज़रूरी है फॉर वेट लॉस। आपके मेटाबॉलिज्म प्रोसेस को वो सपोर्ट करता है। Also it will help you in detoxification. Now ये सारे ड्रिंक्स हम इंक्लूड कर रहे हैं, that doesn't mean कि आपकी शुगर का जो कंजप्शन है वो हाई चला जाए। इसीलिए it is important to cut down on sugar, specially refined sugar. आप ये सारे ड्रिंक्स सेवरी भी बना सकते हैं एंड अगर आप स्वीट ड्रिंक्स या स्वीट वर्जन बना रहे हैं इन ड्रिंक्स का तो make sure to add natural sweetness like jaggery powder, desi khand और dates to your drinks. Number third पे जो मेरा टिप है वो ये है that use more water vegetables. Now आप कहेंगे वाटर वेजिटेबल्स क्या होती हैं, तो जितनी भी गॉड वेजिटेबल्स होती हैं जैसे कि लौकी है, टिंडा है, तोरी है, करेला है, परवल है, ऐश गॉर्ड है जिसे पेठा भी कहा जाता है। ये सारी गॉर्ड वेजिटेबल्स हैं और इनकी स्पेशलिटी ये है that they are all high in water. तो विंटर्स में आप देखेंगे कि जो वेजिटेबल्स आती हैं वो काफ़ी डार्क ग्रीन होती हैं, लेकिन समर की vegetables because of the heat are slightly light in color, but they also have the same properties. Apart from that, they are high in vitamins and minerals as well as antioxidants, fiber. But summer को ध्यान में रखते हुए they are all loaded with water, they are high in water content. तो इन सारी वेजिटेबल्स को अपनी डाइट के अंदर आप इंक्लूड करें। नंबर फोर की जो मेरी टिप है वो ये, start your day with a portion of fruit. एक स्मॉल पोर्शन ऑफ फ्रूट आप अपनी डाइट में इंक्लूड करें when you start your day. Not only it will help you to give a kick start to your day, ये आपको hydrate रखेगा। और मेरा जो बेस्ट फ्रूट होता है summers में डे की शुरुआत करने के लिए, that is melon. आप किसी भी तरह के वाटरमेलन, मस्क मेलन से अपने दिन की शुरुआत कर सकते हैं। Number fifth is protein. So just like any other season, just like any other day, protein is essential if you're trying to lose weight, if you're trying to get muscle, if you're trying to control your insulin level, if you're trying to boost your metabolism, protein is must in your diet. क्योंकि आप जितना muscle mass gain करेंगे उतना ही fat आपकी body में कम होगा। और प्रोटीन को गर्मियों में इंक्लूड करने का बहुत ही अच्छा तरीका है कि आप सैलेड्स बनाएं। आप बहुत अच्छा एक ठंडा सा सैलेड बना सकते हैं for your lunch using some chickpeas. आप स्प्राउट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप बहुत सारी वेजिटेबल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप उसके अंदर टोफू को ले सकते हैं, आप उसके अंदर लो फैट पनीर का इस्तेमाल कर सकते हैं। So I think protein and salads go really well अगर हम summers की बात करें। अपार्ट फ्रॉम that मैंने प्रोटीन के ड्रिंक्स भी आपसे शेयर करे, वो भी आप अपनी डाइट के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। Next is eat small meals but frequently and on time. So तीनों ही चीज़ें आपके लिए ज़रूरी हैं। नंबर वन, छोटी मील्स आपको लेनी है because अगर आप ज़्यादा लेंगे तो गर्मियों में आपकी बॉडी ठीक से फूड को प्रोसेस नहीं कर पाती, आपको थका हुआ महसूस कराती है, आप बहुत ज़्यादा सुस्त महसूस करेंगे अगर आप ज़्यादा हैवी मील लेंगे। तो छोटी मील आपको लेनी है, फ्रीक्वेंटली खाना है, दो से तीन घंटे के गैप के अंदर आप खा सकते हैं। आप ड्रिंक्स ले सकते हैं, जैसे कि आप मेन मील्स के बीच में चार से पाँच घंटे का गैप रखें, लेकिन बीच में आप कोई हेल्दी ड्रिंक इंक्लूड कर सकते हैं। Also eat and drink on time, that is also very important. और ये मैं हमेशा कहती हूँ, when you eat on time तो आपकी बॉडी उस टाइमिंग से यूज टू हो जाती है and it is always ready to process that food, to metabolize that food. अगर आप टाइम पे नहीं खाते हैं, आज आप एक बजे खा रहे हैं, कल आप तीन बजे खा रहे हैं, तो आपकी बॉडी की क्लॉक जो है वो सेट नहीं हो पाती है, आपका डाइजेशन जो है उस क्लॉक के हिसाब से सेट नहीं हो पाता है And because of that it it leads to indigestion, it leads to acidity, it leads to gas and all other kinds of uh, indigestion से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको इससे हो जाती है। Next is become an early riser. So make sure you hit the bed on time ताकि आप जल्दी मॉर्निंग में उठें। एंड अगर आप सनराइज़ देखेंगे तो आपके लिए एक अलग तरह की आपको एनर्जी मिलेगी, उससे एक अलग तरह की ऊर्जा आपको मिलेगी जब आप सनराइज़ देखेंगे। साथ ही मॉर्निंग में वॉक करना स्पेशली summers में इज़ वेरी गुड। मैंने एक वीडियो भी आपसे शेयर किया था कि जब सनराइज़ हो रहा होता है उस टाइम अगर आप वॉक करते हैं तो क्यों आपके लिए वो बहुत ही अच्छा होता है, ना सिर्फ आपके जॉइंट्स के लिए, आपके मसल्स के लिए, बल्कि आपकी ब्रेन और आपकी mental हेल्थ के लिए भी वो बहुत अच्छा होता है। अपार्ट फ्रॉम that, अगर आप मॉर्निंग में सन जब हार्श नहीं होता है सनलाइट लेंगे तो वो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। इस मंथ में भी आपको इंटरमिटेंट फास्टिंग फॉलो करना है और इंटरमिटेंट फास्टिंग की जो विंडो मैं आपको देने जा रही हूँ वो है 14-10 की। तो 14-10 जो है वो मिनिमम विंडो है। Next is make sure you increase your NEAT. तो कई लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि वो summers में बहुत लंबा वर्कआउट नहीं कर पाते हैं, they get exhausted very early and एक, एक अच्छा वर्कआउट पॉसिबल नहीं हो पाता है। ऐसे में फ्रीक्वेंट अपने आप को एक्टिव रखना बहुत ज़रूरी है throughout the day to complete the NEAT, यानी नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटी थर्मोजेनेसिस, जो आपके 15% Weight loss के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ओवरऑल अगर हम physical एक्टिविटी और एक्सरसाइज की बात करें तो 30% रिस्पॉन्सिबल होता है वो आपके Weight loss के लिए। इसमें से 15% होता है जो आप एक्सरसाइज को छोड़कर करते हैं पूरे दिन में। तो आप फ्रीक्वेंट वॉक्स ले सकते हैं, फिर चाहे वो इंडोर हो आउटडोर हो। खाना खाने के बाद आप रिलैक्स हों, 15-20 मिनट बैठें और उसके बाद स्लो वॉक कर सकते हैं ताकि आपका डाइजेस्टिव सिस्टम उससे बूस्ट हो। आप मॉर्निंग पे वॉक में जा सकते हैं when it is fresh, when it is nice. आप इवनिंग में जा सकते हैं। So make sure that you stay active also, do not sit at one place, पूरे दिन एक्टिव रहें specially in this season. Next है how to beat the fatigue. तो बहुत कॉमन है, आफ्टरनून फटीग इज़ रियल. अगर हम summers की बात करते हैं, अगर समर में कोई कह रहा है आफ्टरनून में that they are feeling lazy, that they are feeling very tired, तो this is normal. But how can you overcome that? Make sure you take good quality and quantity of sleep. Summers में काफ़ी लोग बहुत देर से सोते हैं। I don't know about the rest of India, but North India में मैंने एक कल्चर देखा है that Uh, they start cooking their uh, dinner at 9 o'clock, they finish their dinner at 11 o'clock, they're going to bed at 12:30, 12, uh, 1 o'clock. So make sure you hit the bed, bed early so that you can get up early and enjoy the sunrise and enjoy a good beginning of your day. Follow a good uh, posture, take, make sure you take vitamin D. काफ़ी लोग सन uh, नहीं, uh, बिल्कुल नहीं जाते हैं summers में, बट अगर आप मॉर्निंग में जल्दी उठते हैं जब सन माइल्ड होता है और तब वहाँ पर जाके थोड़ा सनलाइट लेते हैं तो आपके लिए वो भी अच्छा रहेगा। If you are short on vitamin D, because your body can not store vitamin D for a longer period of time, तभी आप थका हुआ महसूस कर सकते हैं। Also depression can follow that. आप डीप ब्रीदिंग करें। डीप ब्रीदिंग की जो प्रैक्टिस होती है वो भी आपके ऑक्सीजन लेवल को इंक्रीज़ करता है, आपकी ब्रेन पावर को इम्प्रूव करती है। A high fat and high sugar diet can also lead to fatigue. तो जो हम आइसक्रीम खाते हैं which is high in fat and which is high in sugar, that can lead to fatigue. जो हम सॉफ्ट ड्रिंक्स लेते हैं उनके साथ भी यही प्रॉब्लम है, they are high in sugar. So high sugar and high fat diet can make you lazy during summer, so avoid that. So ये थे सारे ट्रिक्स, अगर आप इन्हें स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं तो I assure you it will help you in losing weight और आप ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करेंगे, आपके belly fat को आपको कम करने में मदद मिलेगी। जो ये सारे ड्रिंक्स हैं, स्पेशली जो प्रोबायोटिक्स मैंने ड्रिंक्स आपको बताए हैं, वो ज़रूर अपनी डाइट में आप इंक्लूड करें। So thanks for watching, I hope you enjoyed watching this video. ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। Stay healthy, stay fit, stay active and I will be back very soon. Until next time, you take care, bye bye.